Hello my dear students, let's begin the topic. Yes dear students, today's topic is related with the syntax and ये जो टॉपिक है ये हमारा कॉम्पिटिटिव फील्ड का टॉपिक है और इसकी प्रीवियस जो लेक्चर है वो आप डिस्क्रिप्शन लिस्ट में देख सकते हैं, लिंक जो है वहां पर आपको मिल जाएगा। इसे आज हम समाप्त कर देंगे। यहाँ पर जो है इसका प्रीवियस जो दो लेक्चर्स अपलोड किए गए हैं बेटा, उनमें हमने आपको बताया है कि कैसे यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन आता है और कॉम्पिटिटिव फील्ड जो अभी आपका अपकमिंग जो है वो आपका, आप अभी Airforce के थर्टींथ ऑफ अक्टूबर से स्टार्ट होने वाले हैं, तो यहाँ से आपको जनरली वहां पर श्योर एंड सर्टेन एक फिलअप देखने को मिलेगा। NDA का जो एग्जाम जो भी बच्चा प्रिपरेशन कर रहा है उसे यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। एंड आपके जो दिसंबर में एचटेट अनाउंस हुआ है आपका दो और तीन दिसंबर जो है वो एचटेट है, तो एचटेट में आपका बेसिक ग्रामर का जो सेक्शन है वो, और जो टीजीटी पीजीटी इंग्लिश की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए भी हम जो है वो कुछ सीरीज लेकर आएंगे ग्रामर की, तो वहां पर आपके लिए हम बहुत अच्छा कंटेंट देने वाले हैं जहां पर आपको एचटेट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इसके बाद जो भी एचएसएससी के अपकमिंग है, ग्रुप डी का पेपर आप देने वाले हैं, वहां पर इंग्लिश आएगी। तो जो भी आपका सी और डी ग्रेड के पेपर हैं उनमें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा फिलअप। और अगर आप बी ग्रेड के कोई भी एग्जाम दे रहे हैं तो वहां पर आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पर एरर, ठीक है। तो लेवल के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस को बना दिया जाता है। Airforce, Banking, SSC, आप सीजीएल दे रहे हैं तो वहां पर बी ग्रेड की जो पोस्ट है, पीजीटी का आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो लेवल को मॉडिफाई कर दिया जाता है। क्वेश्चन ग्रामर के टॉपिक वही है बेटा, लेवल को थोड़ा सा इंक्रीज कर देंगे, तो यहाँ पर आपको वहां से एरर देखने को मिलेंगे या वो रूल जो आपने जनरली बुक में नहीं पढ़े होंगे, तो उन्हीं रूल्स के साथ हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करेंगे। आपके जो प्रीवियस लेक्चर में हमने कल की क्लास में जो लेक्चर दिया था, वो कल की क्लास में बेटा हमने क्या क्या पढ़ा था, हमने आपको बताया था कि आपको क्या करना है। हम ऑप्टेटिव सेंटेंस जो है, ऑप्टेटिव सेंटेंस में बेटा हमने बताया आपको कि आपको कौन सी वर्ब यूज करनी है, सिंगुलर वर्ब यूज करनी है। तो syntax जो है वो जनरली हमें किसके बारे में बता रहा है, syntax का जो रूल है वो क्या है आपका, क्या सब्जेक्ट जो है वो वर्ब जो है उसका सब्जेक्ट के साथ क्या कहलाता है बेटा, agreement जो है वही हमारा क्या है, syntax है। तो वर्ब सिंगुलर होगी या प्लूरल होगी, वही आपका syntax है। ऑप्टेटिव सेंटेंस में हमारे पास फिर हमने आपको बेटा बताया था ऑप्टेटिव सेंटेंस के बाद आपके पास जो है क्वांटिफायर होंगे लिटिल और फ्यू, ठीक है। लिटिल और फ्यू में आपको वर्ब कौन सी फिल करनी है ये हमने आपको बताया था। फिर बेटा हमने uncountable नाउन के बारे में बताया था आपको, अन सॉरी कलेक्टिव नाउन के बारे में आपको बताया था कि कलेक्टिव नाउन जो है जब आपका सेंस में यूज हो रहा है, कलेक्टिव नाउन एक यूनिट में यूज हो रहा है तो वहां पर वो सिंगुलर हो जाता है, लेकिन जब वो अपने साथ क्या है डिवीजन फॉर्म ले लेता है, या फिर हम कहें कि वो प्रोनाउन का केस, जब उनके यूनिट जो है वो यूनिटी नहीं रहती, उनमें एकता नहीं रहती और वो बट जाते हैं, मतलब एज अ यूनिट अब वो काम नहीं कर रहे हैं, डिवीजन हो गया उनका, तो प्रोनाउन चेंज हो जाता है। ये ट्रिक मैंने आपको बताई थी। देयर अगर आपको दिखे तो आपको वर्ब कौन सी यूज करनी है बेटा, प्लूरल वर्ब को यूज करना है, सॉरी। फिर जो बेटा कलेक्टिव नाउन के बाद जो है हमने यहाँ पर जो है द परसेंटेज ऑफ इस तरह के कुछ रूल बताए थे। नियर अबाउट बेटा अगर ये तो मैं मोटा मोटा आपको बता रही हूं कि आपके नियर अबाउट हमारे यहाँ पर ट्वेंटी के नियर अबाउट रूल्स जो है मैं वो करवा चुकी हूं आपको, और आज जो है वो हमारे इसके लास्ट रूल पेंडिंग है। कल मैं इसके फिलअप्स और एरर एंड पीवाईक्यूज का कॉम्बो लेकर आऊंगी। वहां पर जो है आपको फिलअप पहले, फिलअप के बाद जो है हम एरर करेंगे, एंड एरर के साथ जो है हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर किस एग्जाम में पीवाईक्यूज आए हुए हैं और एरर देखना आप कैसे क्विकली निकालेंगे अगर आपने ये रूल पढ़े हुए तो। देखो अभी आपको बताया बेटा तेईस जो है वो हम बाईस के नियर अबाउट रूल कर चुके हैं। अब आता है बेटा दो सिंगुलर नाउन है ज्वाइंड बाय एंड, अगर दो सिंगुलर नाउन एंड से जुड़े हुए हैं तो वर्ब क्या यूज होगी बेटा, प्लूरल यूज होगी। ठीक है, यहां पर बेटा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अभी समझाऊंगी देखना। जिस तरह हमने कहा दो सिंगुलर नाउन राम एंड श्याम, तो राम सिंगुलर है, श्याम सिंगुलर है, तो राम और श्याम दोनों सिंगुलर हो गए, तो आपकी वर्ब क्या रहेगी बेटा, वर्ब यहाँ पर श्याम के अकॉर्डिंग, सेकंड ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग नहीं लगानी आपको। यहाँ पर वर्ब आपको किसके अकॉर्डिंग लगानी है, वर्ब आपको लगानी है दोनों के अकॉर्डिंग, और दो पर्सन है तो वर्ब क्या हो जाएगी, प्लूरल हो जाएगी, बस सिंपल सी बात है। लेकिन ये क्या कहते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर दो सिंगुलर एंड से जुड़ रहे हैं नाउन, ठीक है, इन्होंने कहा ना सिंगुलर नाउन, लेकिन ये नाउन जो है वो क्या है बेटा आपके काउंटेबल नाउन है। कौन से नाउन है, काउंटेबल नाउन है। लेकिन अगर एंड से काउंटेबल नाउन ना जुड़कर अनकाउंटेबल नाउन जुड़े, देखो क्या कह रहे हैं, अनकाउंटेबल नाउन एंड से जुड़े, तो क्या रहेगी बेटा, तो भी वर्ब जो है वो हमारी क्या रहेगी, प्लूरल ही रहेगी। अब स्टूडेंट कहें कि इसमें क्या अलग था, इसमें भी तो सेम चीज है, सेम ये डिफरेंशिएशन ये बेटा जनरली क्या देखते हैं लोग, अनकाउंटेबल नाउन देख लिया, अनकाउंटेबल नाउन देखते ही उनके माइंड में क्या पॉइंट आता है, उनके माइंड में पॉइंट आता है कि जो उन्होंने पढ़ा है या जो उन्होंने किया है वो तो अनकाउंटेबल में सिंगुलर वर्ब को किया है, लेकिन यहाँ पर बेटा गोल्ड अलग है एंड सिल्वर अलग है, गोल्ड की अलग बात हो रही है, सिल्वर की अलग बात हो रही है, तो दोनों अलग मिलकर दो मेटल क्रिएट हो रहे हैं, दो मटेरियल नाउन या दो अनकाउंटेबल नाउन है, इसलिए वो हम क्या यूज करेंगे, हम यूज करेंगे उसे प्लूरल सेंस में। तो gold and silver are are precious metal. Principal ने बेटा ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो जाता है। नेक्स्ट देखो बेटा क्या कह रहा है, अब ये कह रहे हैं person and person, person and person का मतलब क्या, पहले वाले रूल में तो हम क्या जोड़ रहे थे, नाउन को जोड़ रहे थे, यहाँ first person, second person, third person की बात हो रही है बेटा। ये कह रहे हैं कोई भी पर्सन किसी भी पर्सन के साथ एंड के साथ जुड़ा हुआ है तो वर्ब क्या रहेगी बेटा आपकी, प्लूरल रहेगी। ठीक है, कैसे बेटा, ही के साथ जनरली स्टूडेंट्स क्या देखे, इज देखे, लेकिन यहाँ पर ही के साथ इज नहीं आएगा, ही के साथ क्या इंक्लूड हो जाएगा, आर इंक्लूड हो जाएगा, क्योंकि ये you and ही दोनों के लिए यूज हो रहा है। अगेन देखो ही एंड आई, आई के साथ जनरल सेंस में क्या आना चाहिए अपने पास, एम आना चाहिए, लेकिन यहाँ पर एम ना आकर जो है हम क्या यूज करेंगे, आर को यूज करेंगे, क्योंकि ये ही एंड आई दोनों के लिए यूज हो रहा है। ठीक है भाई, फिर आता बेटा आपका many, a good many, a great many, इसके साथ क्या यूज हो आपका, प्लूरल सब्जेक्ट, तो वर्ब भी क्या रहेगी आपकी, प्लूरल वर्ब ही रहेगी। अभी आपका जो पैरेलल क्लास चल रही है बेटा, और इस रूल को तो मैंने कल की क्लास में भी बताया था बेटा आपका कि मैनी या ग्रेट मैनी या गुड मैनी, किसी भी सेंस में आ जाओ, मैनी हमेशा ही क्या रहता है, प्लूरल रहता है, लेकिन मैनी के बाद ए या एन आ गया तो वो आपका क्या हो जाएगा, सिंगुलर हो जाएगा। तो ये तो हमेशा ही प्लूरल रहेगा, इसकी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब यहां से ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। देखो भाई, more than two and three, उसके बाद मतलब more than two and three के बाद three four five six continue, उसके बाद जो नाउन आएगा वो क्या आएगा, plural countable noun. And plural countable noun आया तो वर्ब भी क्या रहेगी बेटा आपकी, प्लूरल ही रहेगी। कैसे देखो, मोर, मोर के बाद क्या आ गया, प्लूरल काउंटेबल, फिर then, फिर वन, ये देखो कैसे, मोर, मोर के बाद क्या आ गया बेटा, then, more than one student was absent. ठीक है, मोर मैन, नाउन क्या आ गया बेटा आपका? Man, then one were arrested. दोनों में डिफरेंस बताओ भाई मुझे, शाबाश, वेरी गुड, बताइए। मोर देन वन स्टूडेंट, यहां पर जो वर्ब यूज हुई है ना बेटा, वो किसके अकॉर्डिंग है? एक से ज्यादा स्टूडेंट अब्सेंट थे। तो यहां पर वर ना करके, वॉज ना करके क्या आना चाहिए था हमारे पास? वर आना चाहिए था। यहां पर भी मिस्टेक है। मोर मैन, नाउन क्या आ गया बेटा अपने पास? नाउन आ गया अपने पास plural, then one were absent, ये सॉरी अरेस्टेड। तो अगेन जो है यहां पर हमने मैन के अकॉर्डिंग लगा दिया। कहने का मतलब क्या है बेटा, एक ही चीज है, मोर अगर वर्ड आ जाए, मोर के बाद आपको then देखने को मिले, तो यहाँ पर नाउन कोई भी हो, आपको वर्ब जो है वो क्या लगानी है, प्लूरल वर्ब ही यूज करनी है। The poor are helpless, अब ये क्या कह रहे हैं, द आ जाए उसके बाद प्लूरल नाउन आ जाए, तो वर्ब भी क्या रहेगी, प्लूरल वर्ब रहेगी। अब बहुत सारे स्टूडेंट इस पर क्वेश्चन मार्क करेंगे कि the poor जो है वो प्लूरल कैसे हुआ, कैसे हुआ बेटा? देखो हमने लिखा, क्या क्वेश्चन था देखो, द पुअर आर हेल्पलेस, ठीक है ना। हमने सेंटेंस लिख दिया भाई द पुअर आर हेल्पलेस, और यहां पर हमने सोचा हेल्पलेस कि ये तो हमारा सिंगुलर होना चाहिए, ये प्लूरल कैसे हुआ? तो यहां पर ये देखो पुअर वर्ड आया, ये पुअर वर्ड जो है ना बेटा, ये आपका यूज हुआ है पुअर पीपल के लिए, ठीक है। तो जब ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है और एडजेक्टिव होते हुए भी ये नाउन को रिफ्लेक्ट कर रहा है या नाउन की तरह एक्ट कर रहा है, तो इसलिए पुअर पीपल मतलब the poor people are helpless, तो पूरे जितने भी पुअर पीपल हैं उनको रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पर एक सिंगुलर, एक, एक सिंगल पुअर की बात नहीं हो रही है, इसलिए ये अपने आप में क्या हो गया, क्या हो गया बेटा, ये, ये अपने आप में प्लूरल वर्ब को कैरी करेगा, ठीक है। ये आर्टिकल्स में आपको बताया है कि जब एडजेक्टिव नाउन के साथ यूज होता है या नाउन को क्या कर लेता है, अपने ही मीनिंग में हाइड कर लेता है, तो वो अपने आगे द को कंसीडर कर लेता है और उसके बाद वर्ब जो यूज होगी वो हमेशा क्या रहेगी, वो हमेशा आपकी प्लूरल रहेगी। बहुत कॉमन सेंटेंस जो आप जनरली सुन के आते हैं वो क्या होता है, the rich should help the poor, आता है ना आपका, the rich should help the poor, कि यहाँ पर रिच पीपल से है और यहाँ पर the poor people से बात हो रही है। ठीक है भाई, क्लियर? चलो वेरी गुड। नेक्स्ट देखो बेटा, इसी में एक पॉइंट और था, जस्ट वेट, जो आपको समझाना था। और हाँ ये वाला देखो बेटा, ये पॉइंट था हमारा फर्स्ट पॉइंट ही जो हमने किया था, दो सिंगुलर नाउन से अगर हमें जुड़ा हुआ है तो वैसे तो मैंने ये आपको डिटरमिनर्स के आर्टिकल्स में करवाया हुआ है, लेकिन यहाँ से Airforce वाले जो तेरह को पेपर दे रहे हैं वो ध्यान से देखे बेटा। आपका जो है वो क्वेश्चन डायरेक्टली यहाँ से वो पूछ लेता है कि यहाँ पर जो है देखो, यहाँ पर फिलअप देगा एंड यहाँ पर फिलअप देगा। डॉग वर्ड तो रहने दो, सेम सेंटेंस को देखना है बेटा आपको, इसी सेम सेंटेंस को मैं लिख रही हूं। देखो बेटा, आप जब डिटरमिनर करोगे तो यहाँ पर दो पॉइंट निकलते हैं आपके, यहाँ पर एक इज है बेटा आपके पास एंड एक आर है आपके पास। देखो यस, देखो बेटा, अगर आपको इज दिखे ना तो आपको क्या करना है, सिर्फ फर्स्ट वन के साथ आपको डिटरमिनर यूज करना है, मीन टू से आर्टिकल यूज करना है। You can use the और ए, यहां पर आपको यूज नहीं करना है, here you use the omission. But अगर आपको आर दिख रहा है तो आपको यहाँ पर इसके साथ भी यूज करना पड़ेगा एंड इसके साथ भी यूज करना पड़ेगा। मीन टू से आप ब्लैक एंड व्हाइट काउ, एक ही काउ जो है वो half black and half white है, तो वहां पर जो है हमने दोनों को यूज कर दिया। बट यहाँ पर क्या है आपके पास, a black and a white cow, black अलग है एंड व्हाइट अलग है, तो दो डिफरेंट काउज जो हैं वो ग्रेज कर रही हैं। ठीक है, तो वहां पर हमारे पास क्या हो जाएगा बेटा, वहां पर हमारे पास हो जाएगा डिफरेंट। तो आपको अगर दोनों तरफ आर्टिकल मिले, वर्ब में अगर हमसे पूछ ले तो हमें क्या भरना है, आर भरना है। अगर एक ही आर्टिकल दिख रहा है और वर्ब में syntax में ये क्वेश्चन आ गया तो आपको क्या भरना है, इज भरना है। मतलब सिंगुलर जरूरी नहीं है, is was भी आ सकता है, हैज भी आ सकता है, आपका जो भी वर्ब आपकी, आ, आपके पास ऑप्शन में अवेलेबल होगी वो। सेकंड बेटा यहाँ पर जो Airforce के स्टूडेंट है उनसे जो है वो ये पूछ सकता है, देखो मैंने ब्लैक एंड व्हाइट लिखा है तो वो आपसे ये पार्ट्स ऑफ स्पीच पूछ सकता है। तो ये जो पार्ट्स ऑफ स्पीच है बेटा आपके ब्लैक एंड व्हाइट काउ, तो काउ से पहले यूज हुए हैं, तो ये क्या हो गए बेटा आपके, ये कंसिडर हो जाएंगे किसमें, एडजेक्टिव्स में। किसमें कंसिडर होंगे, एडजेक्टिव्स में कंसिडर हो जाएंगे। ठीक है बेटा, यहां तक की कहानी समझ आ गई सबको? Very good. देखो ये तो हमारा हो गया था। देखो यहाँ पर जो है हमने, यस बहुत ही अच्छा रूल है बेटा एंड डिफिकल्ट है ये, एनडीए सीडीएस के लिए, एसएससी के लिए हमारा रूल रहेगा। देखो बेटा डबल इंफिनिटिव है, जिरंड है, क्लोज है, एंड के साथ जो है हमें क्या करना है भाई, प्लूरल वर्ब यूज करनी है। ठीक है भाई, ये क्या कह रहे हैं, अगर आपके पास डबल इंफिनिटिव आ जाए, डबल इंफिनिटिव, इंफिनिटिव का मतलब क्या हो गया, we one और two plus V one. Non finite verb के टाइप्स होते हैं बेटा आपके पास, कौन कौन से होते हैं, यस जल्दी से बताओ। नॉन फाइनाइट के इंफिनिटिव, जिरंड एंड पार्टिसिपल। ठीक है, आपके पास डबल इंफिनिटिव आ जाए एंड से जुड़ जाए, जिरंड आ जाए, जिरंड मीन्स क्या होता है बेटा, जिरंड मीन्स होता है आपका when a verb work as a noun, जब आपकी वर्ब जो है वो नाउन की तरह काम करती है और अपने साथ क्या ले ले सक, ले लेती है, V one plus I N G. जब आपकी we one I N G बेटा बिना is M R, बिना वॉज वर, बिना बीइंग, बिना हैज have के अकेली आ रही है और सेंटेंस में नाउन का काम कर रही है, तो उसे हम कहते हैं बेटा जिरंड। ठीक है, तो V one plus I N G आ जाए, एंड से जुड़ जाए, तो वहां पर या क्लोज, क्लोज हमने बताया बेटा आपको कंडीशनल सेंटेंस जो हमने किए थे कल के रूल में, कंडीशनल सेंटेंस किए थे और कल की क्लास में ही मैंने ये बताया था कि कंडीशनल सेंटेंस 200, 300, 500% लिखवा के देख लो बेटा, 100% वहां से क्वेश्चन आने वाला है आपका। मतलब वह कंडीशनल सेंटेंस हो गए, टेंसेस हो गए, syntax हो गए, ये टॉपिक्स तो ऐसे हैं बेटा किसी भी एग्जाम में आप चाहे ग्रुप डी से लेकर एसडीएम तक का पेपर दे लो, वहां पर यहां से क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे, बस लेवल को मॉडिफाई कर दिया जाता है। ठीक है ना, तो यहाँ पर देखो क्लोजेस क्या होंगे बेटा आपके, क्लोजेस में हमें दो ऑप्शंस, मतलब एंड से आपके आ, क्या कहें उसको, इंडिपेंडेंट दो प्रिंसिपल क्लोज भी जुड़े हुए हो सकते हैं, सबऑर्डिनेट और ऑर्डिनेट क्लोज भी आपके जुड़े हुए हो सकते हैं। तो वर्ब क्या रहेगी बेटा, प्लूरल रहेगी। जिस तरह देखो रन वर्ब होती है आपकी, तो रन ने रनिंग, स्विम वर्ब है आपकी स्विमिंग, तो रनिंग एंड स्विमिंग, तो दोनों के साथ क्या हो गया बेटा, आर यूज हो गया। तो running and swimming are useful exercise. What we say and what we do, ये देखो बेटा पार्ट्स ऑफ स्पीच, ये क्लोज है बेटा। What we do, ये आपका क्या हो गया बेटा, क्लोज। ग्रुप ऑफ वर्ड्स जो सेंटेंस में जो है ये डिपेंडेंट, जो हम कहते हैं और जो हम करते हैं वो क्लियर है, ठीक है, समझ आ गया। फिर कहते हैं बेटा लोट्स वर्ड आ जाए, इन्फिनेटिव आ जाए। अब देखो लॉट्स के साथ इन्फिनेटिव का मतलब बताया ना हमने, टू प्लस we one को हम क्या कहते हैं बेटा, लो इन्फिनेटिव को टू प्लस we one या we one. तो there is lots, lots आ गया बेटा और उसको टू से, तो यहाँ पर इन्फिनेटिव का मतलब ही we one है, तो वो तो अपने आप में ही सिंगुलर रहेगा। तो लॉट्स के बाद आपको क्या लगाना है, टू प्लस we one लगाना है, ठीक है भाई, क्लियर। तो ये चीजें बेटा किसको पता होना चाहिए, एनडीए सीडीएस के बच्चे जो एसएससी सीजीएल वाले बच्चे हैं उनको पता होनी चाहिए कि इन्फिनेटिव के बाद, जिरंड के बाद और क्लोजेस के बाद जो है आपको वर्ब प्लूरल लगानी है। लेकिन अगर आपके पास लॉट्स के बाद इन्फिनेटिव आ जाता है तो वहां पर आपको क्या करना है, वहां पर वर्ब को सिंगुलर रखना है, ठीक है। फिर आता बेटा अगर आपके पास क्या आ जाता है, मीन्स ऑफ इनकम वर्ड आ गया, सोर्स आ गया, मनी आ गया, प्रॉपर्टी आ गया, pro one two three dozen hundred plural noun आ गया, ठीक है। People, police, cattle, ship, deer, peasantry, gentry, poultry, pellery, क्या आ गए बेटा ये आपके पास कलेक्टिव नाउन हो गए आपके पास सारे के सारे, ठीक है। ये कलेक्टिव नाउन आ गए, ये आपके वन टू थ्री के साथ डजन या हंड्रेड यूनिट आ गई, इनके बाद क्या आएगा बेटा, प्लूरल नाउन आएगा। मीन्स ऑफ इनकम वर्ड आ गया, सोर्स आ गया, मनी आ गया, प्रॉपर्टी आ गया, तो प्लूरल वर्ब आएगी, ठीक है। या फिर हमारे पास क्या आ गया बेटा, वेजेस आ गया, तो पनिशमेंट प्लस सिंगुलर वर्ब, ठीक है। Charges of labour plus plural verb. देखो भाई यहां पर ये जो इसका मतलब है बेटा सिन, बहुत ही बहुत ही अच्छा है एनडीए के लिए। ये जो क्वेश्चन है बेटा ये सिर्फ और सिर्फ एसएससी एनडीए वाले देखें। देखो बेटा ये कह रहे हैं कि यहाँ पर वेजेस वर्ड, इसके दो मीनिंग है आपके, ठीक है। अगर आपका वेजेस जो है उसका मतलब क्या है, पनिशमेंट, ठीक है।
अगर पनिशमेंट है तो वो क्या रहेगा, सिंगुलर। लेकिन अगर वो किससे बेटा, चार्ज से है, मतलब वेजेस का मतलब होता है मनी, चार्ज ऑफ या इनकम ऑफ लिख सकते हैं हम, चार्ज की जगह इनकम बेटर वर्ड है, इनकम। इनकम अगर हम लिखते बेटा तो वो हो जाएगा प्लूरल वर्ब। ठीक है भाई, तो the wages of sin, sin है बेटा ये साइन जो है वो गलत है, is death. ये कह रहे हैं कि जो सिन पाप की सजा है ना वो तो क्या है, डेथ है। तो सिन का मतलब पाप और पनिश, वेजेस का मतलब पनिशमेंट, मतलब पाप की सजा मौत है। तो क्या आ गई अपने पास वर्ब सिंगुलर आ गई। लेकिन his wages are very low, लेकिन उसकी इनकम जो है वो बहुत लो। तो वेजेस वर्ड दो मीनिंग में, पनिशमेंट क्या हो गया बेटा अपना अब्स्ट्रैक्ट नाउन की सेंस में यूज हो गया, इसलिए हमने उसको क्या रखा, सिंगुलर रखा। ये जो पॉइंट था बेटा अपने पास, ये देखो ये सारे क्या लेंगे आपके, ये सारे के सारे क्या लेंगे, प्लूरल वर्ब। जिस तरह means of income, means of income क्या था अपना, वेजेस, ठीक है। आपके पास सोर्स क्या है, मनी क्या है, प्रॉपर्टी क्या है, या फिर वन टू थ्री लिखकर हंड्रेड डजन आ गया, ठीक है, प्लूरल नाउन आ गया, या फिर people, police, cattle, sheep, deer, ठीक है, पिजेंट्री, जेंट्री, पोल्ट्री, कैलरी, ये सारे वर्ड्स जो है बेटा अपने पास क्या रहेंगे, प्लूरल सेंस में रहेंगे, ठीक है। तो ये बेटा अपने पास क्या थे, ये अपने पास थे syntax के कुछ रूल्स। कुछ नहीं कहेंगे कि हमने ऑलमोस्ट सारे रूल्स को कवर कर लिया। अगर कोई स्किप हुआ है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा मुझे। मैंने बहुत कोशिश की है कि मैं हर उस रूल को यहाँ मेंशन कर पाऊं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और हम आ, मतलब कहीं से भी उसे ना छोड़े और हर पॉइंट जो है वह हमारा वहां पर क्लियर हो जाए। तो बेटा सबसे पहला लेक्चर जरूर बहुत है देखना, क्योंकि वहीं से आपको पता चलेगा कि वो कैसे हमारे यहाँ पर एग्जाम में क्वेश्चन पूछने वाला है। और ये जो बाकी रूल्स हैं कंटिन्यू देखना इसलिए जरूरी है क्योंकि हम कई बार ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं कि ये चीजें हमें आती हैं। हो सकता है कि क्लास देखते देखते आप बोर हो जाते हो। हम मानते बेटा कि आप जो है वो कंटिन्यू जो है वो सुनते सुनते ये लगता है ये चीज तो सुनी हुई है, लेकिन मे बी उसी टाइम हम कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहे हो, ठीक है ना। तो थोड़ा सा पेशेंस रखें या स्क्रीन पर जो चल रहा है ना उसको ये देख लें कि भाई हाँ ये चीज चल रही है, ये इंपॉर्टेंट हो सकती है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग जो है आप उन पॉइंट्स को नोट करें। फिर जो बेटा मतलब जब भी नोट करें तो क्या चीजें देखें आप, आप वहां पर जो है आप कल के जो क्वेश्चंस आएंगे डिस्क्रिप्शन लिस्ट में जो है वो जरूर देखें कि आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वहां से रिलेटेड आपके लिए कोई कंटेंट है क्या, ठीक है। बाकी मैं अपने डिस्क्रिप्शन में या अपनी क्लास में जो है जनरली बताती हूँ हमेशा ही कि ये आपके इस एग्जाम में यहाँ से इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे। कल इसके हम जब क्वेश्चन आंसर्स करेंगे तो क्वेश्चन आंसर्स में आप साफ साफ देखेंगे कि मैं आपको पीवाईक्यूज दूंगी और पीवाईक्यूज में आपके पास डायरेक्टली ये क्वेश्चन आप ये कहेंगे कि यस ये तो है, यस ये तो है, यस ये तो है, ठीक है। और जो होमवर्क दे वो भी आपको करके लाना है। एंड पीडीएफ जो है अगर आपको चाहिए है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए और पीडीएफ का लिंक भी हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। क्लास शेड्यूल्स जो हैं वो आपको कंटिन्यू मिलते रहेंगे, अपकमिंग वीडियोस का आपको इंफॉर्मेशन मिलता रहेगा। और अगर आपको एफर्ट अच्छा लग रहा है तो मोटिवेशन के लिए प्लीज लाइक एंड शेयर करते रहिए। मैं अपनी हर वीडियो में यही कहती हूँ कि आपके सजेशन जो हैं हमें बहुत मोटिवेट करते हैं, आपको नहीं, जिस तरह मतलब हर टीचर को मोटिवेट करते हैं। और मुझे तो स्पेशली कि अगर मेरे स्टूडेंट जो हैं वो ये कहते हैं कि मतलब मैम प्लीज ये टॉपिक मेंशन कीजिए, तो मुझे लगता है कि यस। कल एक बच्चे ने कमेंट किया हुआ था कि मैम आप हमसे ज्यादा एफर्ट कर रहे हो। बेटा एक टीचर हमेशा एक लर्नर होता है और हमारा एफर्ट रहता है कि हम अपना दी बेस्ट दें। तो मैं जो हूँ वो अपना दी बेस्ट देने की कोशिश कर रही हूँ और अगर आपको सक्सेस मिल रही है इट मीन्स मुझे सक्सेस मिल रही है। तो keep watching and stay connected with Examhut. कल मिलते हैं इसी प्लेटफॉर्म पर and thanks for cooperating. Thanks a lot dear students.